हेलो बच्चों, welcome back. So last lecture में हम लोगों ने न्यूटन लॉज ऑफ मोशन को अंडरस्टैंड किया, समझा उसके बारे में, नेचर से बात करके उसे ऑब्जर्व करके इन लॉज को हम लोगों ने डिस्कवर किया था। ठीक उसी तरीके से जिस तरह न्यूटन सर ने 17वीं शताब्दी में नेचर से बात करके इन चीजों को डिस्कवर किया था। अब यहां पर हम लोग ये जानते हैं कि फोर्स का मास और एक्सीलरेशन के साथ क्या रिलेशन है, मोमेंटम क्या होता है, रोप में टेंशन किस तरीके से एक्ट करता है, न्यूटन के जो तीनों नियम थे जो एक्चुअली में नेचर के नियम है, क्योंकि न्यूटन सर ने उन्हें ढूंढा था इसलिए हम इनको न्यूटन लॉज ऑफ मोशन कहते हैं। उस चीज को समझने के बाद एक बड़ी ही मजेदार चीज हमारे पास आती है जो कि है आपका pseudo force. एक ऐसा फोर्स जो वास्तविकता में एग्जिस्ट नहीं करता है लेकिन हम इसको अपनी कैलकुलेशंस को करेक्ट करने के लिए यूज करते हैं। तो ऐसा करने की नौबत हमें कैसे आई और हमने इस चीज को डिस्कवर कैसे किया, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में या नहीं है, इन चीजों को आज के लेक्चर में हम लोग एक्सप्लोर करेंगे। और यहां पर इस चीज की शुरुआत होगी आपकी inertial and non inertial frame of reference से। अब देखो, फ्रेम ऑफ रेफरेंस तो हम जानते हैं, लेकिन नेचर से जब हमने बात करनी स्टार्ट करी, ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया उसे, तो हमें यहां पर कुछ चीजें और नजर आनी स्टार्ट हुई। तो यहां पर दो चीजों को, अ, फ्रेम ऑफ रेफरेंस को हमको दो पार्ट में क्लासिफाई करना पड़ा। एक था आपका inertial frame of reference और एक था आपका non inertial frame of reference. और इसी चीज को ऑब्जर्व करते वक्त हमने एक ऐसे फोर्स को ऑब्जर्व किया, देखा जो रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करता है बट वहां पर बॉडी एक्सिलरेटेड मोशन में होती है। उस तरह के फोर्सेस को हम लोगों ने नाम दिया pseudo forces. तो अपनी कुर्सी की पेटियां बांध लो क्योंकि इस लेक्चर के अंदर अगेन हम लोग नेचर से कम्युनिकेट करने जा रहे हैं उन चीजों को ढूंढने के लिए जिन चीजों को हम अमूमन फॉर्मूलाज की तरह याद करते हैं और इन चीजों को पढ़ने के बाद हम ये सोचते हैं कि यार ये बाय डेफिनेशन ही हम लोग चल रहे हैं, चलते हैं, या फिर हम ये सोचने लगते हैं कि फिजिक्स बहुत हार्ड है। एक्चुअली में बस हमको यहां पर कोई डेरिवेशन नहीं करनी है, हमको यहां पर चीजों को डिफिकल्ट नहीं बनाना है। नेचर से बात करेंगे मैथमेटिक्स के जरिए, जवाब नेचर हमें खुद ब खुद देगा जैसे आज तक देता आया है। ठीक है, तो चलो इस चीज को अब हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। सो देखो, हमने जो चीज अभी तक जानी वो ये जाना कि जो आपकी कोई भी एक बॉडी होगी, अगर कोई भी एक बॉडी होगी, अगर उस पर आप किसी भी डायरेक्शन में, या मान लो इस डायरेक्शन में आप फोर्स लगाते हो, तो ये बॉडी इसी डायरेक्शन में अपने मोमेंटम को चेंज करेगी, या फिर मैं कहूं इसी डायरेक्शन में इसका एक्सीलरेशन होगा। यस, ये चीज हम लोगों ने नेचर में ऑब्जर्व करी। और यहां पर एक वर्ड आ रहा है ऑब्जर्व किया, यानी कि इस मोशन को देखने के लिए एक ऑब्जर्वर है। अब यहां पर हमें ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से आगे बढ़ना होगा। अब देखो, ऑब्जर्वर का पॉइंट ऑफ व्यू सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? जब हम मोशन को पढ़ रहे थे तो एक वक्त जब हम मोशन को ऑब्जर्व कर रहे थे अपने आप को एज अ ऑब्जर्वर मान के रेस्ट में खड़ा करके, तो हमारे पास मोशन की कुछ इक्वेशंस आई थी, ठीक है, कांस्टेंट, अ, पोजीशन के लिए, कांस्टेंट वेलोसिटी के लिए, कांस्टेंट एक्सेलरेशन के लिए। वेयर एज जब वो ऑब्जर्वर मोशन में आ गया था, वो मूव करना स्टार्ट कर देता है, तो हमारे पास अगेन एक डिफरेंट सेट्स ऑफ इक्वेशंस बनकर आ रही थी, जिसको हमने नाम दिया था रिलेटिव मोशन।
हालांकि यहां पर मोशन में जब आप रेस्ट पे हो, रिलेटिव मोशन में हो, कॉन्सेप्ट तो सेम ही है, लेकिन यहां पर रिलेटिव मोशन के अंदर आपके ऑब्जर्वर का मोशन इंपैक्ट कर रहा था जो दूसरा पर्सन जिसको आप ऑब्जर्व कर रहे हो उसके मोशन को। से फॉर एग्जांपल मैं अगर 40 की स्पीड से आगे जा रहा हूं और मैं एक दूसरे पर्सन को ऑब्जर्व कर रहा हूं, वो 60 की स्पीड से आगे जा रहा है, तो अगर मैं रेस्ट में होता तो मुझे उसकी एक्चुअल स्पीड दिखाई देती जो कि है 60 किलोमीटर पर आवर। बट क्योंकि मैं 40 की स्पीड से जा रहा हूं तो बीइंग एन ऑब्जर्वर जो मैं देख रहा हूं मैं उस सत्य को ही बताऊंगा, और वो सत्य क्या है कि मेरे लिए वो 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है। अगर ये 60 से जा रहा है, मैं 40 से जा रहा हूं, अगर मैं रेस्ट पे हूं तो 60 की स्पीड से जाएगा, लेकिन अगर मैं 40 की स्पीड से जा रहा हूं तो ये मुझे 20 की स्पीड से ही आगे जाता हुआ नजर आएगा। यानी कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस की अपनी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है मोशन को स्टडी करने के लिए। और जो फोर्स है आपका वो एक्सीलरेशन के साथ कनेक्टेड है, यानी कि फ्रेम ऑफ रेफरेंस का यहां पर डायरेक्ट कनेक्शन निकल कर आएगा। और क्योंकि ऑब्जर्वर के साथ फ्रेम ऑफ रेफरेंस जुड़ा होता है तो अगर ऑब्जर्वर रेस्ट में है तो हमें उसका, अ, फोर्स और एक्सीलरेशन का क्या रिलेशन मिलेगा, और अगर ऑब्जर्वर मोशन में है, मोशन में भी दो, अ, दो कंडीशंस आ जाएंगी, अ, तीन आ जाएंगी या उससे भी ज्यादा कह लो, ठीक है, तीन आएंगी मैक्सिमम। कांस्टेंट वेलोसिटी से अगर वो मूव कर रहा है, कांस्टेंट एक्सीलरेशन से अगर वो मूव कर रहा है, और तीसरी कंडीशन अगर वो, अ, वेरिएबल एक्सीलरेशन से मूव कर रहा है, तो जो बॉडी पर फोर्स लग रहा है उस चीज को हम किस तरह से ऑब्जर्व करेंगे, किस तरह से देखेंगे। तो इस अब मैंने आपको वो परिस्थिति बता दी है कि किस सिचुएशन में हमको अब सोचना स्टार्ट करना है, किस सिचुएशन को हमें ऑब्जर्व करना है, और ये सारी चीजें जिनको हम बड़े-बड़े फॉर्मूलाज की तरह देखते हैं या हाई फाई कॉन्सेप्ट की तरह देखते हैं या फिर बस एक ट्रिक की तरह हम याद करते हैं कि यार अच्छा कोई बॉडी होगी, अगर आप नॉन इनर्शियल फ्रेम में हो तो एम ए पीछे लगा देना, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। इस तरह से ना देखकर रियलिटी में हम इसको समझ पाएंगे और अपनी वास्तविक जीवन में इस ज्ञान को अप्लाई कर पाएंगे और चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड या फिर फील कर पाएंगे। और जब हम इंजीनियर बनेंगे तब हम यहां पर इस कॉन्सेप्ट के जरिए ऐसी चीजों को क्रिएट कर पाएंगे जो कि मोशन से जुड़ी हुई है। मान लो एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, आप ड्रोन बना रहे हो, अ, अ, रॉकेट बना रहे हो, प्लेन बना रहे हो, तो वहां पर इस चीज की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। इवन आप एक कंप्यूटर इंजीनियर हो बट आप एक, एक दुनिया का सिमुलेशन बना रहे हो, तब भी आपको इन चीजों को समझना होगा। जीटीए नाम की आपने गेम तो खे-, खेली ही होगी, वो अपने आप में एक दुनिया है। उस दुनिया के अंदर अगर एक गाड़ी फ्लाई करती है तो वो नीचे भी आ जाती है ड्यू टू ग्रेविटी, तो वहां पर ग्रेविटी को इंस्टॉल किया गया है, ग्रेविटी को प्रोग्राम किया गया है। वहां पर अगर आप गाड़ी के अंदर बैठ के बाहर की दुनिया को देख रहे हो तो बाहर की दुनिया पीछे जाती हुई नजर आती है, उसी को हम नॉन इनर्शियल फ्रेम कहते हैं। ये चीज भी उसके अंदर प्रोग्राम की गई है। तो इवन आप कोई भी इंजीनियर बनना स्टार्ट करोगे, नेचर की वास्तविकता के साथ जब तक नहीं जुड़ोगे, आप मात्र एक जॉब कर पाओगे कि हाँ आपको एक सेट ऑफ स्किल आता है, आप उस पर काम करते रहो। But if you are a thinker, आप नई नई चीजों को बहुत ही अच्छे से एक्सपीरियंस कर पाओगे, ऑब्जर्व कर पाओगे और उन चीजों को क्रिएट कर पाओगे जो इस दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करती हैं। ठीक है, चलो तो अब यहां पर हम सीधा मुद्दे पर आते हैं, और वो मुद्दा यह है कि देखो यहां पर अगर मैं आपसे एक रियलिटी के, रियलिटी का क्वेश्चन दूं आपको, तो वो ये है कि क्या कोई भी बॉडी बिना फोर्स के एक्सीलरेट करेगी? अपने प-, अपने सराउंडिंग में देख के बताओ, सोचो इसके बारे में, ठीक है, कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में लिख के बताना कि क्या कोई भी बॉडी बिना फोर्स के एक्सीलरेट करती हुई आपको आज तक नजर आई है।
कभी नहीं मिलेगा। इसका मतलब यह है कि अगर किसी बॉडी पर फोर्स लग रहा है तो वो यहाँ पर आ, क्या कहते हैं आ, उसमें अगर किसी बॉडी पर सॉरी किसी बॉडी पर अगर एक्सीलरेशन हो रहा है तो इस बात का हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि उस बॉडी पर फोर्स अप्लाई हो रहा है। और किस डायरेक्शन में अप्लाई हो रहा है, जिस डायरेक्शन में वो बॉडी एक्सीलरेट कर रही है। और डायरेक्शन को मेजर करने के लिए हमको जरूरत पड़ती है फ्रेम ऑफ रेफरेंस की, हमको जरूरत पड़ती है फ्रेम ऑफ रेफरेंस की। अब यहाँ पर इसी के इसी चीज को दिमाग में रख के इस परिस्थिति को देखो। मान लो कि आप रेस्ट में हो और एक बॉडी है जो कि इस डायरेक्शन में एक्सीलरेट कर रही है। पॉइंट को समझना, ये बॉडी जो है इस डायरेक्शन में एक्सीलरेट कर रही है, तो यहाँ पर मैं बहुत ही आराम से बोल सकता हूँ कि इस बॉडी पर जो फोर्स अप्लाई हो रहा है, पॉइंट को समझना, देखो अप्लाई करने वाली एक अनदर बॉडी होगी, एक अनदर एंटिटी होगी जो फोर्स अप्लाई कर रही होगी। तो यहाँ पर जो फोर्स अप्लाई हो रहा है वो एक्सीलरेशन वाली डायरेक्शन में ही है। तो मैं यहाँ पर एफ ए लिख देता हूँ, फोर्स अप्लाइड, ठीक है। ये वो फोर्स है जो इस डायरेक्शन में अप्लाई हो रहा है। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैं इस बॉडी को देख रहा हूँ कि ये इस डायरेक्शन में एक्सीलरेट कर रहा है, तो जिस डायरेक्शन में एक्सीलरेट कर रहा है फोर्स भी उसी डायरेक्शन में होगा। न्यूटन सर का दूसरा सिद्धांत, उसके हिसाब से एक्चुअली में वो नेचर का सिद्धांत है, बट न्यूटन सर ने ढूंढा, इसलिए हम इसको ऐसे बोलते हैं कि न्यूटन सर का दूसरा लॉ या दूसरा सिद्धांत, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर अभी ऑब्जर्वर रेस्ट पे है, यहाँ पर ऑब्जर्वर खड़ा है, वो रेस्ट पे है, तो वो एक्चुअल फोर्स जहाँ अप्लाई हो रहा है उसी डायरेक्शन में देख रहा है। लेकिन what if what if observer move करना स्टार्ट कर दे, तो अगर ऑब्जर्वर कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करना स्टार्ट करेगा तो भी ये बॉडी इसी डायरेक्शन में एक्सीलरेट होती हुई नजर आएगी, क्योंकि अभी ऑब्जर्वर एक्सीलरेट नहीं कर रहा है, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है। तो अगर वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है, यस, इसकी रिलेटिव वेलोसिटी चेंज हो जाएगी, लेकिन फोर्स तो एक्सीलरेशन पर डिपेंडेंट है, आपके इस पर डिपेंडेंट नहीं होता है। क्या कहते हैं, वेलोसिटी पर डिपेंडेंट नहीं होता है। इसलिए अभी भी जिस डायरेक्शन में ये बॉक्स मूव एक्सीलरेट कर रहा है, मूविंग ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से फोर्स अभी भी उसी डायरेक्शन में है, लेकिन चीजों में एक चेंज आना स्टार्ट होता है। और वो चेंज क्या होता है, जब ये बॉडी आपका एक्सीलरेट करना स्टार्ट कर देती है। क्या करना स्टार्ट कर देती है, एक्सीलरेट करना स्टार्ट कर देती है। कौन सी बॉडी, ये ऑब्जर्वर वाली बॉडी। अगर ये एक्सीलरेट करना स्टार्ट कर दे ए नॉट एक्सीलरेशन से, से for example A naught acceleration से, अभी मैंने एक्सीलरेशन कहां करा, करवाया है, एक्स डायरेक्शन में करवाया है, तो रिलेटिवली ये बॉडी जो है इसको, ये जो बॉडी है ये इसको कितनी एक्सीलरेट होती हुई नजर आएगी, A minus A naught acceleration से आगे जाती हुई नजर आएगी। तो हाँ, डायरेक्शन में कोई चेंज नहीं आया, तो हम अभी भी कह सकते हैं कि ये फोर्स इसी डायरेक्शन में लग रहा है। लेकिन अब यहाँ पर, यहाँ पर आपको एक चीज को समझना होगा, और वो क्या है, कोई रटने वाली चीज नहीं बताने जा रहा हूँ, फील करने वाली चीज बताने जा रहा हूँ। मैं let us से, let us से मैं इस, अ, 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 बोर्ड को पुश कर रहा हूँ, मेरा जो मैं फोर्स लगा रहा हूँ वो हमेशा उतना ही रहेगा, चाहे जो ऑब्जर्वर, मान लो वहाँ पर एक ऑब्जर्वर है, वो चाहे रेस्ट में खड़ा हो, चाहे एक्सीलरेट कर रहा हो, चाहे कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा होगा, मेरा जो अप्लाइड फोर्स है वो जितने न्यूटन का है उतने ही न्यूटन का रहेगा। सच्चाई है या नहीं है इस बात में? अब मैं ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूँ, ठीक है, मैंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता दिया, हमें इनकी जरूरत क्यों पड़ी ये चीज समझ आएगी आपको। मैंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता दिया कि यार मैं तो मान लो 10 न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूं, तो चाहे ऑब्जर्वर रेस्ट में रहे, चाहे कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करे, चाहे वो एक्सीलरेट करे, मेरा फोर्स हमेशा 10 न्यूटन का ही रहने वाला है। लेकिन अब मजेदार चीज ये आती है, अब जरा इस चीज को ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो भाई अगर वो रेस्ट पर है तो वो एफ ए जो वो फोर्स देख रहा है, इस बॉडी का मास अगर एम ले लूं तो अगर वो रेस्ट पे है तो वो उसको ए एक्सीलरेशन से आगे जाता हुआ देख रहा है, तो इसको जो फोर्स नजर आएगा वो होगा मास इनटू एक्सीलरेशन, सिंपल। लेकिन जब वो कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहे तब भी इस बॉडी का एक्सीलरेशन ए ही होगा, रिलेटिव मोशन वाला पार्ट है। आप, आप कांस्टेंट वेलोसिटी से जाओ और चेंज इन, अ, वेलोसिटी निकालोगे तो आपको एक्सीलरेशन की वैल्यू सेम टू सेम मिलेगी। और ये काम आप जरूर करके देखना क्योंकि रिलेटिव वेलोसिटी हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो आपको अभी भी एक्सीलरेशन ए मिलेगा। तो जब ये कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो यहां पे मैं रेस्ट लिख देता हूं पहले, फिर कांस्टेंट वेलोसिटी लिख देता हूं। उस केस में एफ ए की वैल्यू क्या निकल कर आ रही है, एम ए। लेकिन अब जब ये बॉडी कांस्टेंट एक्सीलरेशन से मूव करना स्टार्ट करता है, यानी कि ऑब्जर्वर जो है कांस्टेंट एक्सीलरेशन से मूव करना स्टार्ट करता है, तो देखो यहां पर क्या दिखता है, एफ ए, यानी कि इस मास पर जो फोर्स लग रहा है वो कितना नजर आएगा। ऑब्जर्वर बताएगा कि भाई मुझे जो एक्सीलरेशन दिख रहा है that is a minus A naught, that is a minus A naught. तो यहां पर जो एक्सीलरेशन है that is a minus A naught, और लेकिन अब एक्सीलरेशन को मास से मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा तो ये फोर्स हो जाएगा। तो अब ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से यहां पर दोनों बातों को हमें समझना है। ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से तो फोर्स इतना लग रहा है क्योंकि उसको तो एक्सीलरेशन, मान लो इस, इस बॉडी का एक्सीलरेशन 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है और ऑब्जर्वर का एक्सीलरेशन 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, तो ऑब्जर्वर को तो ये बॉडी 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सीलरेट होती हुई नजर आएगी और इसका मास हम लोग यहां पर 1 केजी ले लेते हैं, तो ऑब्जर्वर के लिए फोर्स कितना हो गया 3 न्यूटन। बट एक्चुअली में अप्लाई कितना हो रहा है, एक्चुअली में अप्लाई तो 5 न्यूटन फोर्स हो रहा है, यानी कि ऑब्जर्वर ने जो फोर्स को कैलकुलेट किया वो गलत आंसर आया, वो गलत आंसर आया। सही आंसर कब कब आया, यहां पर भी 5 न्यूटन है, यहां पर भी 5 न्यूटन है, लेकिन यहां पर 3 न्यूटन हो गया। यानी कि रेस्ट वाले में अगर ऑब्जर्वर रेस्ट में है एग्जैक्ट फोर्स पता लग रहा है जितना अप्लाई किया जा रहा है, कांस्टेंट वेलोसिटी से है तब भी आपको एग्जैक्ट फोर्स पता लग रहा है जितना अप्लाई किया जा रहा है, लेकिन जब आप एक्सिलरेट कर रहे हो यानी कि ऑब्जर्वर एक्सिलरेट कर रहा है तो आपका जो एक्सिलरेट जो फोर्स आ रहा है निकल कर आ रहा है वो गलत निकल कर आ रहा है। अब यहां पर हम इसका सॉल्यूशन कैसे निकालेंगे, सॉल्यूशन बस यहां पर यह है कि आप रियलिटी को देखोगे, आप रियलिटी को देखोगे, एक तरफ फोर्स लगाने वाला ऑब्जेक्ट है जो फोर्स अप्लाई कर रहा है, ठीक है, उस ऑब्जेक्ट को देखोगे और एक तरफ ऑब्जर्वर के रिजल्ट को देखोगे, और इन दोनों रिजल्ट को जब आप ऑब्जर्व करोगे सॉल्यूशन अपने आप आ जाएगा। तो अब जरा इसी रिजल्ट को देखो तो ये है mass into acceleration minus mass into acceleration of observer minus mass into acceleration of observer. तो यहां पर इसके इसका एक्चुअल फोर्स क्या है, इसका एक्चुअल फोर्स तो ये है, this is the force applied. यहां पर मैं इसको लिख देता हूं अप्लाइड फोर्स, और ये वो कौन सा फोर्स है? ये वो फोर्स है जो यहाँ पर, जो यहाँ पर आप, जो बेसिकली, अ, ये, अ, ऐसे समझो, ये वो, अ, डिडक्शन इन फोर्स आ गया किसकी वजह से? ऑब्जर्वर के कांस्टेंट एक्सीलरेशन के मोशन की वजह से। अब यहाँ पर चीजों में नई ची-, अ, चीजें हमें देखने को मिली कि यार फ्रेम ऑफ रेफरेंस हमको सही डेटा भी दे रहा है और गलत डेटा भी दे रहा है फोर्स के रिगार्डिंग में। सही डेटा कब दे रहा है? जब वो रेस्ट पे है और कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है। लेकिन गलत डेटा कब दे रहा है? जब वो कांस्टेंट एक्सीलरेशन से आगे बढ़ रहा है। तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक क्लासिफिकेशन हो गई कि ऐसे फ्रेम जिसमें न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन, यहाँ देखो, यहाँ तो directly force is equal to mass into acceleration आ रहा है। इट मींस हम ये कह सकते हैं यहाँ पर बिना किसी प्रॉब्लम के directly Newton's laws of motion apply हो रहे हैं। तो जिस फ्रेम ऑफ रेफरेंस में न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन बिना किसी प्रॉब्लम के अप्लाई हो जा रहे हैं, उस फ्रेम ऑफ रेफरेंस को हमने नाम दिया inertial frame of reference. और फिर एक ऐसा फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो कांस्टेंट एक्सीलरेशन से, और इसका अगला केस आप एक और ले सकते हो, वेरिएबल एक्सीलरेशन से मूव कर रहा है, उस केस में आप एक्चुअल फोर्स जो है, जो अप्लाइड फोर्स है, आप उसको कैलकुलेट ही नहीं कर पा रहे हो। और अगर कैलकुलेट कर रहे हो, क्योंकि ऑब्जर्वर जो देख रहा है वो उसके हिसाब से रिजल्ट बताएगा आपको, ठीक है, तो यहाँ पर जो अप्लाइड फोर्स है वो गलत निकल कर आ रहा है ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ऐसे फ्रेम ऑफ रेफरेंस को हमने नाम दिया non inertial frame of reference. As simple as that. Nature से बात करा, जवाब खुद मिल गया, हमको ये याद करने की जरूरत नहीं है, जिसमें बस हम ये डेफिनेशंस में चलते हैं। सबसे बड़ी गलती यहाँ पर यह है कि हम डेफिनेशंस में चलते हैं कि अगर, अ, Newton's laws of motion follow हो रहे हैं inertial frame, Newton's laws of motion apply नहीं हो रहे हैं, अ, सॉरी, अ, न्यूटन्स, हाँ, लॉज ऑफ मोशन अप्लाई नहीं हो रहे हैं तो non inertial फ्रेम। लेकिन हमने उसको नेचर से कनेक्ट नहीं किया, ये मात्र एक डेफिनेशन बनकर रह गई, हमने नेचर में उसको फील नहीं किया। पहले फील करो, बाद में ये डेफिनेशंस आपके साथ कनेक्टेड फील करेंगे। लेकिन सिर्फ डेफिनेशंस याद करोगे तो आप परिस्थितियों के साथ कनेक्टेड फील नहीं करोगे, और जब कनेक्टेड फील नहीं करोगे तो हमेशा गलती होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने डिस्कवर कर लिया अब inertial frame of reference और non inertial frame of reference को। ये बेसिकली क्लासिफिकेशन है फ्रेम ऑफ रेफरेंस का, जहाँ पर Newton's laws of motion apply हो रहे हैं, that, that is your inertial frame of reference, जहाँ अप्लाई नहीं हो रहे हैं that is non inertial frame of reference. Example के तौर पे मैं अभी रेस्ट में खड़ा हूँ, अब मुझे जो भी बॉडी यहाँ पर नजर आएगी वो तभी एक्सीलरेट करती हुई नजर आएगी जब उस पर फोर्स लग रहा है। Let us से फॉर एग्जांपल कि मैं अभी एक रूम के अंदर नहीं खड़ा हूँ, मैं एक ट्रेन के अंदर खड़ा हूँ, मैं ट्रेन में, अ, और ट्रेन जो है वो आगे की तरफ एक्सीलरेट कर रही है, तो बाहर मौजूद वो पेड़ जिनको मैं पीछे जाता हुआ देख रहा हूँ, अगर मैं आगे एक्सीलरेट कर रहा हूँ तो रिलेटिव मोशन की वजह से पेड़ पीछे एक्सीलरेट कर रहा है। और यहाँ पर मजेदार बात पता है क्या है, वास्तविकता यह कहती है कि कोई भी बॉडी तब तक एक्सीलरेट नहीं करेगी जब तक उस पर कोई फोर्स नहीं है, लेकिन पेड़ तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए वो पीछे एक्सीलरेट कर रहा है बिना किसी फोर्स के, यानी कि यहाँ कोई फोर्स एग्जिस्ट कर नहीं रहा है, बट पेड़ मुझे मेरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस की वजह से एक्सीलरेट होता हुआ नजर आ रहा है, तो बिना फोर्स के एक्सीलरेशन प्रोड्यूस हो गया, तो क्या न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन यहाँ पर वैलिड नजर आ रहा है आपको? नहीं नजर आएगा। इसका मतलब क्या है कि जब मैं ट्रेन में बैठा हूँ और ट्रेन एक्सीलरेट कर रही है तो मेरा जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है वो non inertial frame of reference है, लेकिन अगर ट्रेन कांस्टेंट वेलोसिटी से जाती तो पेड़ मुझे कांस्टेंट वेलोसिटी से पीछे जाता हुआ नजर आता।
अब कांस्टेंट वेलोसिटी से पीछे जाने का मतलब ये नहीं है कि वो एक्सीलरेट कर रहा है, क्योंकि change in velocity with respect to time आपका एक्सीलरेशन है, तो कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। कांस्टेंट वेलोसिटी से अगर कोई बॉडी जाएगी तो उस पर फोर्स अप्लाई होने का नीड नहीं है, वो खुद से जा रही है, न्यूटन का पहला सिद्धांत। तो इसलिए हमने यहां पर दो क्लासिफिकेशन करे कि जहां पर न्यूटन लॉज ऑफ मोशन सही से काम करेंगे that is your inertial frame of reference, जहां पर नहीं करेगा that will be your non inertial frame of reference. अब यहां पर अगला सवाल ये आता है, तो भाई इस चीज को फाइंड करके हम आगे बढ़ना किस डायरेक्शन में चाहते हैं? तो हम बढ़ना इस डायरेक्शन में चाहते हैं कि सच्चाई को देखो, मैं इस बोर्ड पे फोर्स लगा रहा हूं 10 न्यूटन का, बट क्योंकि ऑब्जर्वर एक्सीलरेट कर रहा है, उसने देखा कि मैं तो फोर्स लगा रहा हूं 7 न्यूटन का, उसके मोशन की वजह से मेरा फोर्स कम हो गया। अगर वो इस डायरेक्शन में एक्सीलरेट कर रहा है तो मेरा फोर्स कम नजर आ रहा है उसको, और अगर इधर एक्सीलरेट करता वो तो मेरा फोर्स ज्यादा नजर आता। लेकिन सच्चाई तो ये है ना कि ना मेरा फोर्स 10 से ज्यादा है, ना मेरा फोर्स 10 न्यूटन से कम है, मेरा फोर्स एक्चुअली में 10 न्यूटन है। और यहां पर ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से ज्यादा फोर्स कम फोर्स बताना एक लॉजिकल आंसर नहीं होगा रियलिटी के लिए। क्यों? क्योंकि बॉडी का मोशन तो उस फोर्स पर डिपेंडेंट है, ना कि अब मान लो एक आदमी लाइट की स्पीड से ट्रेवल करता हुआ जाएगा, ठीक है, या फिर इनफाइनाइट एक्सीलरेशन से जा रहा है, तो उस हिसाब से तो मैंने एक बॉडी पर इनफाइनाइट फोर्स लगाया तब तो पूरी दुनिया ही तबाह हो जानी चाहिए। क्या दुनिया तबाह हुई? नहीं होगी। वो तो उसके फ्रेम ऑफ रेफरेंस की वजह से उसको ऐसा लगा कि मैंने इनफाइनाइट अमाउंट ऑफ फोर्स लगा रखा है, बट एक्चुअली में तो मैं 10 ही न्यूटन का फोर्स लगा रहा हूं। इस सच्चाई को देखते हुए हमें यहां पर अगला कदम यह उठाना है कि हम एक्चुअल फोर्स ढूंढना चाहते हैं, हम इस चीज को कैलकुलेट करना चाहते हैं, ये हमारी प्रायोरिटी है। इस चीज को हम लोग प्रायोरिटी में लाना चाहते हैं। और इन्हीं चीजों को ढूंढने के लिए ऐसे फोर्सेस जो एक्चुअली में एग्जिस्ट नहीं करते हैं, जो एग्जिस्ट नहीं करते हैं but due to frame of reference के एक्सीलरेशन की वजह से कैलकुलेशन के अंदर आ जाते हैं, इन फोर्सेस को हमने नाम दिया सूडो फोर्सेस। इन फोर्सेस को हमने क्या नाम दिया? Pseudo forces. तो अब यहां पर, यहां पर एक और चीज मैं बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूं। अभी के लिए तो वो शायद आपके काम नहीं आएगी, बट आगे आप इंजीनियरिंग करने जाओगे तो शायद आपके काम आएगी। और वो ये है कि आप लोग जो अपने टेक्स्ट बुक में सूडो फोर्सेस पढ़ने वाले हो वो मात्र एक परिस्थिति के लिए पढ़ने वाले हो, लेकिन सूडो फोर्सेस को आप ऐसे अप्लाई नहीं करते हो। हम पता क्या है, क्योंकि एक ही परिस्थिति पढ़ते हैं ना, हम एक जनरल माइंडसेट बना लेते हैं कि नहीं बस पीछे की तरफ जहां आप एक्सीलरेट कर रहे हो उसके पीछे की डायरेक्शन में ही आपको mass into acceleration of frame of reference ऐसा रट जाता है हमारे दिमाग में, लगा दो। लेकिन ये सिचुएशन पे डिपेंड करता है, क्या फ्रेम ऑफ रेफरेंस में जिस ऑब्जेक्ट को देख रहे हो क्या वो आपके साथ एक्सीलरेट कर रहा है या आपकी बॉडी से बाहर एक्सीलरेट कर रहा है, मतलब आपके फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो एक्सीलरेट कर रहा है उसके साथ जुड़ा हुआ है या उससे हट कर है। अगर जुड़ा हुआ है तो आप पीछे लगाओगे, अगर हटके है तो आगे लगाओगे। ये चीजें अब ऐसे रटेंगे तो हमेशा कंफ्यूजन आएगी। तो इससे बेटर ये है कि हम दोनों सिचुएशंस को रियलिटी में ऑब्जर्व कर लेते हैं, लेकिन इन दोनों में से आपके, अ, सिलेबस के अंदर एक ही सिचुएशन आता है, वो भी मैं आगे आपको बता दूंगा कि कौन सा वाला आएगा। लेकिन इसी, ये बात मैंने सिर्फ इसलिए बताई ताकि आप, क्योंकि आप मैक्सिमम क्या सारे क्वेश्चंस उसी एक परिस्थिति के लिए करने वाले हो, तो फ्यूचर में जब इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इंजीनियरिंग में कुछ आप क्रिएट कर रहे होगे, लेकिन फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बाहर अगर कोई बॉडी आ गई तो आप गलत कैलकुलेशंस मत लगा देना, इस बातों को याद रखना, ये बात आपको वहां पर हेल्प करेगी। हालांकि हम वो भी देखेंगे अभी, ठीक है। चलो तो यहां पर हम पूरा ज्ञान लेते हैं ताकि भाई हमें कभी कोई कंफ्यूजन ना आए। तो यहां पर अब देखो, अब यहां पर हमें जो चीज चाहिए हम उस चीज के रिजल्ट के लिए हम लोग यहां पर काम करेंगे, और वो क्या है कि भाई रेस्ट वाले केस में और कांस्टेंट वेलोसिटी वाले केस के लिए तो हमने जो प्रीवियस लेक्चर पढ़े वही हमारे लिए काफी है, क्योंकि वहां पर हमें एक्चुअल फोर्सेस का पता लग रहा है। तो अब हम लोग यहां पर टोटल फोकस करने वाले हैं non inertial frame of reference पे, फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ठीक है, एफ ओ आर हो गया फ्रेम ऑफ रेफरेंस, तो उस पर फोकस करने वाले हैं। तो अब देखो, अब ये है एक ट्रेन की बोगी, ठीक है, एक ट्रेन की बोगी, और आप यहां पर खड़े हो। अब जो चीज फ्रेम ऑफ रेफरेंस के साथ जुड़ी हुई है और जो चीज फ्रेम ऑफ रेफरेंस से डिटैच्ड है उसको देखते हैं। <clears throat> यहां पर एक बॉक्स रखा हुआ है, यहां पर एक बॉक्स रखा हुआ है और बाहर एक पेड़ है, ट्रेन के बाहर पेड़ है, यहां पर ये रहा, ठीक है। तो एक चीज हो गई फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बाहर, एक चीज हो गई फ्रेम ऑफ रेफरेंस के अंदर। आपके पास जो क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ ग्रेड के अंदर, वो बॉक्स के अंदर ही है, फ्रेम ऑफ रेफरेंस के साथ अटैच्ड ही होते हैं। तो इसलिए हम लोग यहां पर pseudo force जहां लगाएंगे, अभी तो हम pseudo force भी डिस्कवर करेंगे पहले, ठीक है, जहां लगाएंगे वही चीज यहां पर भी अप्लाई नहीं होती है, ये चीज मैं आपको थोड़ी देर पहले बोल रहा था, ठीक है। चलो तो अब हम दोनों चीजों को देखते हैं और pseudo force को समझते हैं, ठीक है। तो देखो, हम यहां पर चीजों को नेचर से ज्ञान कैसे लेंगे, इस परिस्थिति से मैथमेटिकली बात करके। नेचर की जो भाषा है वो क्या है, मैथमेटिक्स है। तो हम यहां पर अब इस परिस्थिति से मैथमेटिकली बात करने वाले हैं और जवाब हमें खुद मिलेगा। तो यहां पर एक्चुअल फोर्स को देखने के लिए हमें एक और ऑब्जर्वर चाहिए जो कि कहां होगा, रेस्ट में होगा, जो कि कहां होगा, रेस्ट में होगा। अब देखो, इस पर्सन के लिए हमारा, हम, हम ये हैं, ये रेफरेंस के लिए है कि भाई रेस्ट वाले से जो डेटा मिल रहा है हमको, जो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, हमें उस डेटा को करेक्ट करके ये जो देख रहे हैं इनके डेटा से मैच करवाना है, क्योंकि ये एक्चुअल फोर्स देख रहे हैं और हम जो देख रहे हैं वो बढ़ा या घटा हुआ फोर्स देख रहे हैं, तो हमें इनके इंफॉर्मेशन को करेक्ट करना है। क्या करना है, इनके, यहां पर आप यहां पर हो, ठीक है। चलो तो अब देखो, अब ये ट्रेन जो है ए एक्सीलरेशन से एक्सीलरेट कर रही है आगे की डायरेक्शन में, ठीक है। तो इस ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो बॉक्स है जिसका मास है एम और ये जो ट्री है जिसका मास है कैपिटल एम, ठीक है, इन दोनों को देखते हैं, इन दोनों को देखते हैं तो इन ऑब्जर्वर के हिसाब से इस पेड़ पर कोई फोर्स नहीं लग रहा है क्योंकि ये ट्रेन आगे एक्सीलरेट कर रही है, बट ये पेड़ तो यहां पर रेस्ट में है। तो यहां पर जो डेटा आया, पेड़ पर जो फोर्स लग रहा है that is force on tree is zero. We are talking mathematically, हम मैथमेटिकली बात कर रहे हैं, ठीक है। वेयर एज इस बॉक्स को अगर वो देखते हैं तो ये बॉक्स ट्रेन के साथ ए एक्सीलरेशन से आगे जा रहा है, तो इस बॉक्स पे जो फोर्स लग रहा है वो आगे की तरफ है एफ, जिसकी वैल्यू कितनी है, बॉक्स का mass multiply acceleration of train, क्योंकि जो ट्रेन का एक्सीलरेशन है वही बॉक्स का एक्सीलरेशन है। तो ये हो गया मेरे पास रियल डेटा, एफ बी लिख देता हूं, फोर्स ऑन बॉक्स, ठीक है। अब चलते हैं आपके पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी कि आप कहां हो, ट्रेन के अंदर। अब क्योंकि आप आगे एक्सीलरेट कर रहे हो, ये पेड़ पीछे ए एक्सीलरेशन से जाता हुआ नजर आ रहा है, तो आपने क्या देखा कि यार इस पेड़ पर ना पीछे की तरफ इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है जो कि mass of tree multiply acceleration of train के इक्वल है। ये ब्लू कलर में जो लिख रहा हूं वो आपके पॉइंट ऑफ व्यू से है, ठीक है। और इस बॉक्स को जब आप देख रहे हो तो यार बॉक्स तो आपसे एक फिक्स डिस्टेंस पर पड़ा हुआ है, यानी कि ये बॉक्स आपके लिए किसमें है, रेस्ट में है। तो यानी बॉक्स पर जो फोर्स लग रहा है, force on box, that is your zero. अब यहां पर सच्चाई को पकड़ते हैं। सच्चाई क्या है? रियलिटी में ये एग्जिस्ट करता है और ये एग्जिस्ट करता है, यानी कि पेड़ रेस्ट में है बट आपके पॉइंट ऑफ व्यू से मास इंटू एक्सीलरेशन आ रहा है। रियलिटी में ये मास रेस्ट में, सॉरी, मास एक्सीलरेट कर रहा है बट आपके पॉइंट ऑफ व्यू से ये किसमें आ रहा है, रेस्ट में आ रहा है। और आपको इसी चीज को सही करना है, इसी चीज को क्या करना है, सही करना है। तो कैसे करोगे? चलो पेड़ के लिए सही करते हैं पहले, बाहर वाले पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो जो आपको दिख रहा है, अब यहां पर वर्ड्स को पकड़ना और फील करना, जो आपको दिख रहा है, ठीक है, ये ब्लू कलर से जो डेटा लिखा गया है ये वो डेटा है जो आपको दिख रहा है, ठीक है, ये वो डेटा है जो आपको दिख रहा है। अब यहां पर उस डेटा को हम सही करते हैं, उस डेटा को हम क्या करते हैं, सही करते हैं। कैसे? ये वो डेटा है जो आपको नजर आ रहा है, लेकिन पेड़ कहां है, रेस्ट में है। तो यहां पर आपको अब एक इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि भाई जो चीज आप ढूंढ रहे हो ना वो, सॉरी, जो चीज आप ऑब्जर्व कर रहे हो वो गलत इंफॉर्मेशन है। क्यों? क्योंकि आप एक्सीलरेट कर रहे हो। तो आपको अब पता चल गया, अरे हाँ यार मैं तो एक्सीलरेट कर रहा हूं, तो अगर मैं पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सीलरेट कर रहा हूं तो यानी कि पेड़ पांच मीटर पर सेकंड, पांच मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सीलरेशन से पीछे जा रहा है, बट एक्चुअली में वो पीछे नहीं जा रहा है, क्योंकि मैं आगे जा रहा हूं वो मुझे पीछे जाता हुआ नजर आ रहा है, इसलिए मुझे उसमें फोर्स पीछे की तरफ लगा कि उसमें पीछे की तरफ फोर्स होगा। तो मैं अपनी गलती सुधारता हूं, जितना जितना इस पेड़ का मास है मल्टीप्लाई मेरा जो एक्सीलरेशन है वो अगर मैं इस पे आगे की तरफ अप्लाई कर दूं, ठीक है, आगे की तरफ अप्लाई कर दूं, तो यहां पर ये चीज एग्जिस्ट नहीं करती है, हालांकि ये भी एग्जिस्ट नहीं करता है, तो नॉन एग्जिस्टेंट को नॉन एग्जिस्टेंट फोर्स से आपने कैंसिल आउट कर दिया, यानी कि, यानी कि जो आपने ऑब्जर्व, जब अब आपके पास एक नया वे निकल कर आ गया सही इंफॉर्मेशन को लाने के लिए, और वो क्या है कि भाई दिस डजंट एग्जिस्ट, तो ये भी एग्जिस्ट नहीं करता है, तो जो एग्जिस्ट नहीं करता उसको कैंसिल कर देते हैं। लेकिन अब देखना, आपने बाहर वाले पेड़, जो पेड़ आपके फ्रेम ऑफ रेफरेंस से बाहर है, उसमें आपने क्या लगाया है, मास इंटू एक्सेलरेशन उसी डायरेक्शन में लगाया है जिस डायरेक्शन में आप एक्सेलरेट कर रहे हो। और अब आप कैलकुलेशन को देखोगे तो क्या आएगा, भाई ये पीछे है, ये आगे है, नेट फोर्स इस पे क्या हो गया आपके पास, zero, and this is your actual result, क्योंकि भाई पेड़ तो रेस्ट में है, पेड़ कहां है, रेस्ट में है। अब यहां पर आते हैं अंदर वाले सिनेरियो में जो आपके सिलेबस में आता है, ठीक है। तो ये आप इंजीनियरिंग के टाइम पर ध्यान रखना इस चीज को, बाहर वाले केस में pseudo force आपने आगे लगाया है, ठीक है, क्योंकि हम चीजों को जब रटना स्टार्ट कर देते हैं ना तो अमूमन आगे चल के बहुत गलतियां कर बैठते हैं। तो चीजों को रटो मत, परिस्थिति को देखो, उससे बात करो, जवाब नेचर खुद दे देगा, ठीक है। अब this is what you see, blue colour वाला पार्ट आपके, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से, रेड कलर वाला पार्ट आपके ये जो रेस्ट में ऑब्जर्वर है इनके पॉइंट ऑफ व्यू से है, ठीक है। तो भाई ये बॉडी पर फोर्स लग रहा है आगे, तो कुछ ना कुछ तो इस पे फोर्स लग ही रहा होगा, और यहां पर वो फोर्स क्या है, यहां पर वो फोर्स फ्रिक्शन है। फ्रिक्शन की वजह से, क्योंकि ये ट्रेन के फ्लोर पे रखा हुआ है, फ्रिक्शन की वजह से ट्रेन उसको अपने साथ आगे लेके जा रही है। फ्रिक्शन नहीं होता तो ट्रेन आगे निकल जाती है, पीछे आ जाता, वो रेस्ट में ही रहता है, ठीक है। लेकिन फ्रिक्शन की वजह से आगे जा रहा है और फ्रिक्शन जो है वो किसके बराबर है, मास टाइम्स एक्सीलरेशन के, क्योंकि एक लौता फोर्स जो इसको आगे लेके जा रहा है वो फ्रिक्शन है, तो और इसका एक्सीलरेशन ए है, तो भाई net force is equal to mass times acceleration. This is the reality. But आपको, आप देखना, आपको ये कैसे दिख रहा है, रेस्ट में दिख रहा है। पॉइंट को समझना, आपको कैसे दिख रही है ये बॉडी, रेस्ट में दिख रही है। तो आप इसको रेस्ट में लाने के लिए क्या कर सकते हो? अगर भाई मैं आपको दस रुपए दे रहा हूँ बट मुझे आपके पास जीरो रुपीस करने हैं, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, आपसे दस रुपए वापस ले लूँगा। यस, आपको अगर मैंने दस रुपए दिए बट मैं चाहता हूँ कि आपकी जेब में जीरो रुपीज हो, तो मैं क्या करूँगा, आपसे वो दस रुपए वापस ले लूँगा। तो बस यही किया भाई, ये रियलिटी में एग्जिस्ट कर रहा है। तो आपने क्या किया, जितना फोर्स उस पर लग रहा है ना, उतना ही फोर्स आपने जो एग्जिस्ट नहीं करता है, इसका mass multiply acceleration of your frame of reference पीछे लगा दिया। तो भाई ये पीछे, ये आगे, अब ये बॉडी किसमें आ गई, आपके फ्रेम ऑफ, आपके फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से रेस्ट में आ गई। तो यहाँ पर आपने इसको करेक्ट किया किसके लिए, अपने ऑब्जर्वेशन के हिसाब से, क्योंकि अब आप इस पे, अब आप इस पे कैलकुलेशंस को कर सकते हो, आसानी से अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से बता सकते हो, आसानी से अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से बता सकते हो। तो this is non inertial frame, और ये पर्सन जो देख रहा था ये inertial frame of reference था। और अब आपको कैलकुलेशंस करने के लिए बेसिकली करना क्या है, करना ये है जो आपने ऑब्जर्व किया है। अगर एक बॉडी है, अगर एक बॉडी है, ठीक है, अगर एक बॉडी है वो एक्सिलरेट कर रही है, या फिर अभी मान लो रेस्ट में था, मान लो अभी ये रेस्ट, अच्छा इस वाले केस में हमने क्या लिया था, बॉडी आपको रेस्ट में नजर आ रही थी, बट अब हम लेते हैं कि ये बॉडी आपको, आपको जो नजर आ रही है, यहां पर इस वर्ड पे ध्यान देना होगा। एक बार के लिए मैं तीन सेकंड साइलेंस रहूँगा, ठीक है, ताकि आपका ब्रेन, अ, उसमें आए, फोकस पे आए। आपको यहां पर यह देखना है कि आपको वो बॉडी कितनी एक्सिलरेट होती हुई नजर आ रही है। इस केस में ये बॉडी आपको रेस्ट में नजर आ रही थी, ठीक है, बट एक्चुअली में तो इस पे आगे फ्रिक्शन लग रहा था, तो इसको रेस्ट में लाने के लिए आपने एक नॉन एग्जिस्टिंग फोर्स अप्लाई कर दिया, वो क्या था, मास इनटू एक्सेलरेशन। अब बट ये क्यों अप्लाई करना पड़ा, क्योंकि एक्चुअली में ये बॉडी रेस्ट पे है नहीं, लेकिन आपके फ्रेम में ये रेस्ट पे है, तो आप इसको रेस्ट पे लाने के लिए क्या करोगे, आप इसके लिए भाई जितना दे रहा है ट्रेन उसको जितना फोर्स दे रहा है, आप उतना ही फोर्स यहाँ पे कट कर दो। रेस्ट वाले केस के लिए जितना ट्रेन उसको फोर्स आगे ले जाने के लिए दे रहा है, आप कहो कि भाई मैं अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस से देखूँ तो रेस्ट पे है, अच्छा भाई उस पर पाँच न्यूटन आगे लग रहा है, और लेकिन पा-, अगर पाँच न्यूटन आगे लग रहा है तो उसको मेरे हिसाब से आगे जाना चाहिए था, बट मेरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस में तो भाई साहब आप रेस्ट पे बैठे हो, तो मैं क्या करता हूँ पाँच न्यूटन पीछे लगा देता हूँ। तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर मुझे क्या दिखाई देगा, मुझे ये दिखाई देगा कि यार ये जो बॉडी है ये रेस्ट पर है, क्योंकि पाँच न्यूटन आगे पाँच न्यूटन पीछे, आगे पीछे वाला कैंसिल हो जाएगा, वो बॉडी मुझे रेस्ट पे नजर आएगी, ठीक है। अब देखो बॉक्स का मास मैं वन ले लेता हूँ, ये ट्रेन आगे एक्सिलरेट कर रही है टेन से, ठीक है, कितने से एक्सिलरेट कर रही है, टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सिलरेट कर रही है। और ये जो बॉक्स है, इस बॉक्स का एक्सिलरेशन जो आपको नजर आ रहा है, रेस्ट वाले को नहीं, आपको, क्योंकि मैंने यहां सिर्फ आपको ही बनाया है, जो आपको नजर आ रहा है that is three metre per second square.
ठीक है। तो अब, अब यहाँ पर एक्चुअली में जो ये बॉक्स है, एक्चुअली में जो ये बॉक्स है वो किस एक्सेलरेशन से एक्सेलरेट कर रहा है, 13 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से। किससे? 13 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सेलरेट कर रहा है। कैसे? एक ट्रेन के अंदर आप खुद सोचो, एक बाहर वाले पर्सन के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, इनके पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, अगर आप 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सेलरेट करोगे, ठीक है, 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सेलरेट करोगे, ठीक है, लेकिन ये ट्रेन जो है वो 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सेलरेट करेगी, तो आप एक डिस्टेंस ट्रेवल करोगे, लेकिन ये पूरा का पूरा डब्बा 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर की वजह से आगे ट्रेवल कर जाएगा। तो इन दोनों का ऐड होके 13 मीटर पर सेकंड स्क्वायर की, अ, उससे आप ट्रेवल करोगे। वेक्टर्स में हमने यही देखा था, मोशन के अंदर हमने यही देखा था, रिलेटिव मोशन के अंदर हमने यही देखा था, एग्जैक्टली यही होगा। तो भाई एक्चुअली में ये बॉक्स जो है 13 मीटर पर सेकंड स्क्वायर की, अ, एक्सीलरेशन से आगे की तरफ एक्सीलरेट कर रहा है, ठीक है। तो अब आप कैलकुलेशन को अपने फ्रेम के अनुकूल बनाना चाहते हो, ठीक है, क्या करना चाहते हो, अनुकूल बनाना चाहते हो। तो आपका एक्सीलरेशन कितना है, यानी कि आपके फ्रेम ऑफ रेफरेंस का एक्सीलरेशन कितना है, 10, ठीक है, आपका एक्सीलरेशन कितना है, 10। तो भाई यहाँ पर जो एक्चुअल एक्सीलरेशन है उसको मैं ब्लू से लिखने जा रहा हूं, एक्चुअल एक्सीलरेशन कितना है, 13, ठीक है। तो 13 के एक्सीलरेशन को मल्टीप्लाई कर दो बॉक्स के मास से, जो कि मैं यहाँ पर मास को 1 ले रहा हूं, तो मैं यहाँ 1 कर देता हूं। तो 13 न्यूटन का फोर्स एक्चुअली में आगे लग रहा है इस पे, ठीक है भाई। अंदर भी कोई होगा ना जो इसको मान लो पुश कर रहा होगा ताकि ये ट्रेन के अंदर 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सेलरेट कर रहा है, ठीक है, और ट्रेन खुद 10 मीटर पर सेकंड की स्पीड से जा रही है, तो नीचे फ्रिक्शन उसको उतना एक्सेलरेशन प्रोवाइड कर रहा है, तो इस पे 13 न्यूटन का फोर्स आगे लग रहा है। लेकिन आपको कितना दिख रहा है, आपको दिख रहा है भाई 3 न्यूटन का फोर्स। तो आप इस रिजल्ट तक पहुँचना चाहते हो, जो आप देख रहे हो वहाँ तक पहुँचना चाहते हो। तो आपने क्या कहा कि भाई मेरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस की वजह से ये मुझे 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सेलरेट होता हुआ नजर नहीं आ रहा है, तो इस चीज को सही करने के लिए इस बॉक्स का जो मास है दैट इज 1, और मेरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस का जो एक्सीलरेशन है यानी, यानी कि 10, उस चीज को अगर मैं पीछे की तरफ अप्लाई कर दूँ, जो कि एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, लेकिन मैं अप्लाई कर दूँ, तो यहाँ पर अब जो मुझे रिजल्ट आएगा 10 न्यूटन पीछे की तरफ, 13 न्यूटन आगे की तरफ, तो जो मेरा ऑब्जर्व्ड रिजल्ट है वो मुझे मिल गया 3 न्यूटन आगे की तरफ, 13 आगे 10 पीछे, तो कितना दिखेगा आपको 3 न्यूटन, यानी कि जो आपको दिख रहा है, यानी कि अब आप कैलकुलेशन अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से कर पा रहे हो। ये फोर्स जो 10 न्यूटन का आपने लगाया, ये क्या था, बॉक्स का मास और फ्रेम ऑफ रेफरेंस का एक्सेलरेशन। किसका एक्सेलरेशन? फ्रेम ऑफ रेफरेंस का। और ये चीज ऑब्जर्व करने वाली चीज है। और यहाँ पर मेरी आपसे एक खास इंपॉर्टेंट, अ, डिमांड है, इसको डिमांड ही समझ लो, कोई बात नहीं, ठीक है, लेकिन ये वास्तविकता में आपको करना है। ये जो परिस्थितियाँ मैं बता रहा हूँ ये आपने अभी सिर्फ सुनी है, अब आपको इसके बारे में सोचना है और इसी तरह मैथमेटिकली लिखने हैं परिस्थितियों को सोच सोच के, कोई नोट्स नहीं बनाने हैं। ये नोट्स बनाने वाले काम फालतू के काम होते हैं, ठीक है, सुनो लिखो फिर उसको रटो याद करो, फालतू की चीज है। नोट्स का मतलब ये हुआ जो आपने यहाँ सीखा, ऑब्जर्व किया, परिस्थिति को तो समझ ही लिया है यार, ह्यूमन के अंदर बहुत इंटेलिजेंस है, तभी तो वो एक बंदर से इस लेवल तक पहुँच पाया, आज क्वांटम फिजिक्स जैसी चीजों को वो डिस्कवर कर पा रहा है, और आप भी ह्यूमन हो, तो वाई टू, अ, सुनो और लिखो, जस्ट ऑब्जर्व करो, जो डेटा आ रहा है उसको लिखो और उसको कैलकुलेट करो खुद से, वो आपके एक्चुअल नोट्स होंगे, क्योंकि वहाँ पर आपने ऑब्जर्व किया है, अपनी रिसर्च करी है, वो चीज बनाओ। <clears throat> और क्योंकि जब आप ऐसा करोगे ना, आपको वापस उन पन्नों को पलट के देखना नहीं पड़ेगा, क्योंकि जब हम किसी चीज को सेल्फ खोजते हैं ना तो <coughs> तो वो हमें लाइफ टाइम याद रहता है। तो आपको ये काम करना है, ठीक है। चलो तो अब देखो, तो भाई यहाँ पर non inertial frame of reference के अंदर कैलकुलेशंस करने का हमें एक बेहतरीन सा तरीका मिल गया, और वो क्या है, जो आपको दिख रहा है वहीं तक आपको पहुँचाने के लिए आपको बॉडी के ऊपर उस बॉडी का mass multiply acceleration of your frame of reference opposite direction में, जहाँ आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस एक्सीलरेट कर रहा है ना, उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में लगाना है। और ये कोई रूल नहीं है, यहाँ पर भी ऑपोजिट लगाने पर ही 3 आया, यहाँ पर भी ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्रेम ऑफ रेफरेंस के लगाने, एक्सेलरेशन फ्रेम ऑफ रेफरेंस का कहां है, आगे है, पीछे लगाने पर ही ये बॉडी रेस्ट में आई। तो इसका मतलब क्या है, अगर एक बॉडी यहाँ पर क्या कहते हैं, आपको जो दिख रहा है उसके अनुकूल आपको कैलकुलेशन करने हैं, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन वाली चीज को अप्लाई करना है। आप भाई यहाँ पर अगर देखा जाए तो भाई आप तो यही बोलोगे ना कि यार बॉडी 3 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से आगे जा रही है और बॉडी का मास अगर 1 केजी है तो उस पर 3 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, बट एक्चुअली में तो उस पर 13 न्यूटन का फोर्स लग रहा है। तो आप 3 न्यूटन की कैलकुलेशन तक पहुँचने के लिए, क्योंकि देखो एक, एक केस ये है कि आप बाहर एक ऑब्जर्वर रख दो, बट हर बार तो आपके लिए एक बंदा बाहर नहीं खड़ा होगा ना ट्रेन के कि अच्छा तुम बैठो वहाँ पर, मैं तुम्हें करेक्ट डेटा फोन कर करके बताता रहता हूँ, ऐसा तो नहीं होगा। तो आप क्या करोगे, आप ये देखोगे, रियलिटी को समझना, आप ये देखोगे कि यार अगर मैं रेस्ट में हूँ तब तो भाई मुझे एग्जैक्ट फोर्स पता चल रहा है, लेकिन अगर मैं रेस्ट में नहीं हूँ तो मैं क्या करूँगा, तो मैं ये करूँगा, तो मैं ये करूँगा कि यार ये जो बॉक्स का जो एक्सीलरेशन मुझे नजर आ रहा है, यानी कि acceleration of box with respect to me, ये वो, वो एक्सीलरेशन है जो आप देख रहे हो, ठीक है, और ये हो आप, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, तो ये हो जाएगा एक्सीलरेशन ऑफ मी, ठीक है, मेरा एक्सीलरेशन हो जाएगा। तो ये आप ऑब्जर्व कर रहे हो और आप यहाँ पर force is equal to mass into acceleration apply नहीं कर पा रहे हो। क्यों? ये आपको अब पता चल गया क्यों नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि आप हो non inertial फ्रेम के अंदर। तो आपने कहा कि चलो अब मुझे ऑलरेडी पता है कि non inertial फ्रेम में हूँ, तो मैं क्या करूँगा कि भाई मेरा जो एक्सीलरेशन है, acceleration of me multiply box का मास अगर m है, ये पीछे लगा देता हूँ, और ये वो एक्सीलरेशन है जो मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये एक्सीलरेशन है, अभी मास मत लगाओ, पहले ये pseudo force पीछे लगा दो, ठीक है। और यहाँ पर इस बॉक्स के ऊपर, इस बॉक्स का जो एक्चुअल एक्सीलरेशन है वो कितना है, बॉक्स का एक्चुअल एक्सीलरेशन देखना वो कितना है, तो आपको देखो क्या मिलेगा, mass into acceleration of me, ठीक है, plus, plus acceleration of box with respect to mass, sorry me. कैसे, मेरा एक्सीलरेशन 10, मुझे दिख रहा है 3, तो इसका एक्चुअल एक्सीलरेशन क्या होगा, 13, यानी कि 10 प्लस 3, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में है ना, इसलिए अपोजिट डायरेक्शन में होता तो सब्ट्रैक्ट हो जाता, ठीक है। चलो तो अब देखो, तो भाई ये है एक्चुअल फोर्स जो आगे अप्लाई हो रहा है, ये वो फोर्स है जो आपने पीछे अप्लाई कर दिया। और अब देखना, जब आप, आपको क्या दिख रहा है, आपको यहाँ पर सारे फोर्सेस आपने अप्लाई कर दिए हैं। अब न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन के हिसाब से mass into acceleration of me plus acceleration of box with respect to me minus mass into acceleration of me.
आगे वाला फोर्स माइनस पीछे वाला force is equal to, is equal to mass into acceleration, यानी कि आपका नेट फोर्स आ जाता है। और यहां पर ये देखो, यहां पर वो किसके बराबर आया, यहां पर एम ए एम है, एम ए बी एम है, एम ए एम है, ये और ये तो कट गए, तो M multiply mass into acceleration of box with respect to me आया, यानी कि जो अब आप देख रहे हो वो रिजल्ट आया, यानी कि now you are able to do the correct calculations, now you are able to do the correct calculation. और अब अगर मैं आपसे पूछूं, यहां पर आपने कैलकुलेशन कर ली, चलो अब आप मुझे ये बताओ कि इसका एक्चुअल फोर्स उस पर कितना लग रहा है, तो वो भी आप बता सकते हो। कैसे? वो आप ऑलरेडी बता चुके हो। This is your actual force, this is your force by your observation जो आप देख रहे हो, क्योंकि यार देखो हर वक्त एक आदमी बाहर खड़ा नहीं होगा, तो आपको बस अब ये करना है, मैं frame of reference, uh, non inertial है, चलो मुझे जो दिखेगा मैं उसके हिसाब से कैलकुलेशन करूंगा, बट उसको करने के लिए मुझे एक pseudo force, एक pseudo force अप्लाई करना पड़ेगा। और वो pseudo force कहां अप्लाई करूंगा, अगर मैं यहां एक्सीलरेट कर रहा हूं तो उस बॉक्स पर उसका mass multiply acceleration of my frame of reference पीछे की तरफ लगा दूंगा। यहां एक्सीलरेट कर रहा हूं तो मैं उस चीज को इस डायरेक्शन में अप्लाई कर दूंगा, pseudo force पीछे अप्लाई कर दूंगा। और इनको सूडो क्यों बोलते हैं, they are non existent force, you just need their help. आप इन, आपको इनकी जरूरत इसलिए पड़ रही है, इनकी, इनकी मदद इसलिए लेनी पड़ रही है ताकि आप करेक्ट कैलकुलेशंस को कर पाओ। ये है आपका pseudo force, ये है आपका inertial frame of reference, ये है आपका non inertial frame of reference. और प्लीज मुझे कमेंट में एक बार ये बात जरूर लिख के बताना कि हम अपने ब्रेन को जस्ट सही डायरेक्शन में अगर ट्रेन करेंगे, इस तरह से ऑब्जर्व करेंगे, तो एक्चुअली में क्या ये फॉर्मूलाज की किताब बनानी चाहिए, या मतलब ये इतना टफ है, क्या हमें फॉर्मूलाज याद करने चाहिए, या फिर इस तरह से अगर एज अ स्टूडेंट मैं दो तीन बार इस परिस्थितियों को ऑब्जर्व करूंगा सेल्फ, तो क्या मुझे लाइफ टाइम के लिए ये चीज समझ नहीं आ जाएगी? इतने तो डम नहीं है हम लोग यार, क्योंकि हम बस इस तरह से पढ़ नहीं रहे हैं। हम, हम एक्चुअली में बच्चे जो है ना वो डम होते नहीं हैं, उनको डम बनाया जा रहा है सिलेबस को जल्दी कराने की, अ, रेस में, ठीक है। हम लोग सोचना ही भूल गए हैं, बार बार एग्जाम्स देने के चक्कर में हम लोग सोचना ही भूल गए हैं। भाई ऐसे साइंस पढ़ के, ये टीचर्स के लिए है, स्कूल्स के लिए है ये बात, इंस्टीट्यूशंस के लिए, कोचिंग सेंटर्स के लिए है, ऐसे पढ़ के हम मार्क्स ले भी आएंगे ना, तब भी हम इंजीनियर नहीं बन पाएंगे, एक क्रिएटर नहीं बन पाएंगे। हर साल यार पिछले तीस सालों से एग्जाम्स हो रहे हैं, हर साल ऑन एन एवरेज दस लाख बच्चे पेपर दे रहे हैं, तो दस साल इंटू दस लाख अगर मैं उठा के देख लूं JEE मेंस का पेपर, तो यहां पर यह संख्या एक करोड़ हो जाती है। एक करोड़ में से कितने वैज्ञानिक प्रोड्यूस कर पाए हम? एक भी नहीं। तो यानी कि ये साइंस का जो कल्चर बन गया है ना, चीजों को बस रट्टा मार के आगे बढ़ने का, ये कहीं ना कहीं हमारे देश के लिए नुकसानदायक है। अगर एक करोड़ में से एक लाख भी हम वैज्ञानिक प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हैं, all these one crore persons are just job seekers. तो हमें इस बात को समझना होगा कि यार जब स-, एक करोड़ बच्चे, मैं तो सिर्फ दस साल के डेटा की बात कर रहा हूं, चल तो ये पिछले पचास सालों से रहा है, पिछले एक दस सालों में एक करोड़ लोग सिर्फ जॉब ही ढूंढ रहे हैं, तो उस विज्ञान को पढ़ने का फायदा क्या जिसके अंदर इतनी शक्तियां हैं कि वो पूरी दुनिया को ट्रांसफॉर्म कर सकता है, वो लेकिन हमें ही ट्रांसफॉर्म नहीं कर पा रहा है। तो इस डायरेक्शन में जाके हमें कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए बच्चों मेरी आप लोगों से एक दिल से अनुरोध है, राइट डायरेक्शन में पढ़ने के लिए वही वाली बात, 21 डेज अपने आप को ये आदत डलवाओ कि आप नेचर को ऑब्जर्व करोगे, मैथमेटिकली उससे बात करोगे। क्योंकि भाई जिस फील्ड में मैं टॉपर बनना चाहता हूं, हमारे लिए टॉपर यार मार्क्स वाला टॉपर नहीं, ठीक है, मतलब वही टॉपर बन के रह गया। टॉपर मतलब इस फील्ड में मैं अपने आप को राजा बनाना चाहता हूं, तो उस फील्ड को उस फील्ड के अनुसार पढ़ना चाहिए मुझे। विज्ञान इस दुनिया को समझने का एक नजरिया है और गणित इस दुनिया से बात करने का जरिया है। उसी वे में आगे बढ़ेंगे, यकीन मानो ज्ञान जब होगा ना, कोई एंट्रेंस एग्जाम आप फेल नहीं करोगे, और ज्ञान की वजह से आप एंट्रेंस एग्जाम तो क्लियर करोगे, लेकिन आपको एक कॉन्फिडेंस मिलेगा कि आप इस ह्यूमैनिटी को, इस दुनिया को ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, और वो कॉन्फिडेंस आपको आगे चल के एक सक्सेसफुल इंसान बनाएगा। वो महान वैज्ञानिक, महान इंजीनियर या किसी भी फील्ड में आप आगे जाओगे उस फील्ड में आपको महान बनाएगा। क्योंकि इस दुनिया में जीतना मुश्किल नहीं है। Competition is not for winners, competition is for losers. क्योंकि विनर्स की जनसंख्या कम होती है, लूजर्स की जनसंख्या ज्यादा होती है, और जहां जनसंख्या ज्यादा है कंपटीशन वहां ज्यादा होगा। लूजर्स की भीड़ से हमें बाहर निकलना है। ये जो साइंस और मैथमेटिक्स की दुनिया में ये ट्रैप बन गया है ना कि बस एक रेस में भागे पड़े हैं हम लोग, और उस रेस में भागने के चक्कर में हम मार्क्स के पीछे इतना ज्यादा फोकस्ड हो गए हैं, इतना ज्यादा हम लोग पीयर प्रेशर लेना स्टार्ट कर दिया है कि ये क्या सोचेंगे, वो क्या सोचेंगे, फलाना क्या सोचेगा। इसके चक्कर से बाहर निकलो। सीधा सा लॉजिक है, सिंपल सा गणित है भाई। मुझे अगर साइंस आती है तो क्वेश्चन 2 मैं कर दूंगा, काम खत्म। मुझे नहीं आता है, मैं मझधार में फंसे हुए ज्ञान के साथ, मेरा ज्ञान ऐसा है आधा इधर से है, आधा उधर से, आधा उधर से है, <clears throat> फॉर्मूला बेस्ड नॉलेज है, रटा हुआ नॉलेज है, क्वेश्चन आया तो मैं एग्जाम के टाइम पे स्ट्रेस ही फील करूंगा ना, कॉम्प्लेक्सिटी ही आएगी। अब इसी कॉम्प्लेक्सिटी में कुछ का होता है, कुछ का नहीं होता है, सॉरी सॉरी सॉरी, बहुत कुछ का होता है और बहुत सारों का तो नहीं होता है। लेकिन अगर हम सही डायरेक्शन में जाएंगे तो अभी भी सीट्स तो उतनी ही रहेंगी, लेकिन ज्ञान तो सबके पास होगा ना, और ज्ञानी इंसान अपने दम पर आगे बढ़ जाता है, वो अच्छा ही करता है। दुनिया के सारे सक्सेसफुल इंसान, they are not IITians, they are not MITians, they are not Cambridge वाले पर्सन, they are droppers. अब उसको लोग गलत तरीके से ले लेते हैं, जो पढ़ता नहीं है वो अपने आप को इलॉन मस्क समझना स्टार्ट कर देता है। ऐसा नहीं है, दे आर लर्नर्स। वो लर्न करते थे, वो चीज़ों को सीखते थे, वो नेचर से ऑब्जर्व करते थे, उनसे बात करते थे। यही ज्ञान आपको लेना है, क्योंकि भाई इतनी पढ़ाई, इतनी मेहनत आप कर क्यों रहे हो? सफल होने के लिए ना। तो सफल होने के लिए पढ़ो। ये विज्ञान आपने क्यों लिया था? क्योंकि आपको इस दुनिया से प्यार था, इस दुनिया को आप समझना चाहते थे, इस दुनिया में चीज़ों को एक्सप्लोर करना चाहते थे, एडवेंचरस लाइफ जीना चाहते थे, उन जगहों पर जाना चाहते थे जहां कोई नहीं जा पाता था, विज्ञान की फैसिनेशन की दुनिया में खोना चाहते थे। लेकिन आप मार्क्स की रेस में धक्के खा रहे हो अभी। उन धक्कों से बाहर निकलो भाई, भीड़ से बाहर निकलो। इस दुनिया की फैसिनेटिंग, ये साइंस की दुनिया एक फैसिनेटिंग दुनिया है, इसको एक्सप्लोर करने के लिए ऑब्जर्वेशन का रास्ता अपना लो। और यकीन मानो सेल्फ डिपेंडेंट बन जाओगे। मैं कभी ये नहीं कहूंगा कि आप मेरे जरिए ही पढ़ो, मैं हमेशा यही कहूंगा हर लेक्चर में, बना रहा हूं मैं सारे लेक्चर्स, लेकिन हर बार मेरा एक ही मकसद रहेगा आप लोगों को यह समझाने का, 21 दिन के अंदर अपने आप को सही डायरेक्शन में पढ़ाओ और अपने आप को सही डायरेक्शन में लेकर आओ और फिर पढ़ाई खुद से करना स्टार्ट करो, क्योंकि आपको आगे चल के वो इंसान बनना है जो इस दुनिया से उस चीज को खोज के निकालेगा जो आज तक खोजा नहीं गया है, और वो काम अकेला इंसान ही कर सकता है जो क्यूरियस होता है, क्योंकि ये चीज आपको किताबों में नहीं मिलेगी, गूगल पर नहीं मिलेगी, क्योंकि वो खोजी ही नहीं गई है। तो इस बात को समझो और सही डायरेक्शन में पढ़ाई करो, ठीक है। और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हो तो एप्लीकेशन पर आओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर चीजें सीक्वेंस में मिलेंगी। सीक्वेंस में पढ़ाई करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे पीछे पढ़ोगे सदैव कंफ्यूज रहोगे। सही नॉलेज के लिए एप्लीकेशन पर चीजों को सीक्वेंस में पढ़ो, ठीक है, और उसके बाद अपने आप को सेल्फ डिपेंडेंट बनाओ, ठीक है। और अपने दोस्तों को ये चैनल सब्सक्राइब करने को बोलो और शेयर करो। सही नॉलेज के लिए हमारे साथ जुड़ो और हम मिलके, आप मुझे क्वेश्चंस भेजो एवरी संडे। अब मैं क्यू एंड ए बनाना स्टार्ट करूंगा। बुक्स वाले जो भी क्वेश्चन है वो तो आपको एप्लीकेशन वगैरह पे मिल जाएंगे। क्यू एंड ए में वो क्वेश्चंस आप दो जो जिसके लिए आप क्यूरियस हो। ऐसे क्वेश्चंस भी दो जो आपको लगता है मैं नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि मुझे ज्ञान लेने में मजा आता है। जो क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो मुझे नहीं पता होंगे, so it comes as an opportunity to me to learn more, मेरे को और ज्यादा सीखने की एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ठीक है। सो उम्मीद करता हूं इस लेक्चर में आपको मजा आया होगा। हमने जो चीज यहां पर सीखी उस चीज का एक इंपॉर्टेंट एक लास्ट एग्जाम्पल और, ठीक है, एज एन एग्जाम्पल, बाकी तो हम क्वेश्चंस में देखेंगे ही। एक लिफ्ट है, ठीक है, जस्ट एक क्विक रिवीजन, काम खत्म हो जाएगा। यहां पर एक पर्सन खड़ा है, किस पर? एक वेइंग मशीन पर खड़ा है, ठीक है। ऑब्जर्वर कहां है आपके? ऑब्जर्वर है आपके बाहर, ये ऑब्जर्वर बाहर है। ये लिफ्ट नीचे की तरफ एक्सीलरेट कर रही है, ठीक है। तो फ्री बॉडी डायग्राम, इस पर्सन के ऊपर फोर्सेस क्या क्या हैं? मास इनटू ग्रेविटी, ये स्मॉल एम लिया है मैंने इस पर्सन का मास, एम जी नीचे की तरफ, ये मशीन पर फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, तो मशीन इन पर फोर्स लगा रही है। तो फ्री बॉडी डायग्राम में हम वही फोर्स लेते हैं जो उस बॉडी पर लग रही है, वो किस पर लगा रहा है वो फोर्सेस हम नहीं लेते हैं, ठीक है। तो अब देखो, एज पर दिस ऑब्जर्वर ये पर्सन नीचे एक्सीलरेट कर रहा है ए एक्सीलरेशन से, तो M G minus N is equal to net force, net force किसके बराबर? मास टाइम्स एक्सीलरेशन के बराबर। तो एन की वैल्यू यहां क्या आ गई? M G minus M G minus M A, काम खत्म। अब सेम कैलकुलेशन हम लोग करते हैं inertia, non inertial frame of reference के हिसाब से। भाई इस पर्सन को यहां से मैंने हटा दिया, ये पर्सन को मैं यहां ले आया। अब क्योंकि आप non inertial फ्रेम के अंदर आ चुके हो तो आपको ये पर्सन कैसा नजर आएगा? रेस्ट में नजर आएगा। लेकिन क्या एक्चुअल में ये रेस्ट पे है? नहीं, ये तो ए एक्सेलरेशन से नीचे आ रहे हैं। बट अब आप क्योंकि इन परिस्थितियों को ऑब्जर्व कर चुके हो तो अब आपको पता है कि हाँ भाई मैं एक्सिलरेट कर रहा हूं, मेरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस ही, ये मेरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, ये नीचे एक्सिलरेट कर रहा है एम ए से, तो मैं अब इस फ्रेम ऑफ रेफरेंस से कैलकुलेशन करने लायक तभी बन पाऊंगा जब मैं इस पे ऊपर की तरफ, इस पर्सन का मास है स्मॉल एम, इस पर्सन का मास है स्मॉल एम और इनका एक्सेलरेशन है ए, मतलब सॉरी मेरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस का एक्सेलरेशन है ए, ये मैं ऊपर की तरफ अप्लाई कर दूं। अब मैं कैलकुलेशंस को कर सकता हूं और देखना सही कैलकुलेशन आएगी। तो अब मेरे लिए ये पर्सन कैसी है? रेस्ट पे है।
मैंने pseudo force अप्लाई कर दिया, वो फोर्स जो एग्जिस्ट नहीं करता है मैंने वो अप्लाई कर दिया, इसी फोर्स को हम लोग कहते हैं pseudo force. तो ऊपर कौन सा फोर्स है, एन, और ऊपर मेरा pseudo force भी है एम ए, और नीचे कौन सा फोर्स है, एम जी। या फिर आप इसको ऐसे लिखो, N A plus M A minus M G is equal to, इसका एक्सेलरेशन क्या दिख रहा है मुझे, जीरो दिख रहा है, तो मास टाइम्स जीरो एक्सेलरेशन, और यहां पर आ गया N A N minus, uh, sorry plus M A minus M G is equal to zero, then N is equal to M G minus M A. और एग्जैक्टली सी, अब आप non inertial फ्रेम से भी सेम वही आंसर निकाल सकते हो जो आपने inertial frame of reference से निकाला था। तो क्यों हमें नीड पड़ी pseudo force की? क्योंकि एक्सिलरेटेड फ्रेम ऑफ रेफरेंस से आपको गलत डेटा मिल रहा था, क्योंकि एक्चुअली में जो फोर्स अप्लाइड है वो आपके एक्सिलरेशन की वजह से चेंज होने वाला नहीं है, बट क्योंकि आप एक्सिलरेट कर रहे हो आपको गलत फोर्स पता चल रहा है, लेकिन अप्लाइड फोर्स तो वही का वही रहने वाला है। इस सिचुएशन को सॉल्व किया कैसे? नेचर को ऑब्जर्व करके, उससे बात करके, और यहां पर हमें एक नॉन एग्जिस्टिंग फोर्स नजर आए और इन्हीं नॉन एग्जिस्टिंग फोर्स को हमने नाम दिया pseudo force. और यही काम आपको करना है। आपके पास सिर्फ ये वाली परिस्थिति आएगी जब आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस एक्सेलरेट कर रहा होगा, आपकी बॉडी फ्रेम ऑफ रेफरेंस के साथ अटैच्ड ही मिलेगी आपको हमेशा। लेकिन एक परिस्थिति होती है जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बाहर भी है, हालांकि है तो वो भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस के अंदर ही, बाहर मतलब कि वो इंडिपेंडेंट है, एक आपके फ्रेम ऑफ रेफरेंस के साथ कनेक्टेड है, एक डिस्कनेक्टेड है। तो डिस्कनेक्टेड वाले क्वेश्चंस आपको नहीं आते हैं, आपके सिलेबस में है ही नहीं, वो आप इंजीनियरिंग वगैरह टाइम पर देखोगे, ठीक है, या जब रियलिटी को एक्सप्लोर करोगे तब देखोगे, वो पेड़ वाला एग्जाम्पल, ठीक है। चलो, तो इस लेक्चर में इतना ही। अब हम लोग यहाँ पर फोर्सेस के क्वेश्चंस को देख सकते हैं, इन्हीं ज्ञान का, ज्ञान को हम अप्लाई करेंगे वहां पर और क्वेश्चंस को देखेंगे। They are super easy. Physics, mathematics, chemistry एक परसेंट भी हार्ड नहीं है, राइट डायरेक्शन में पढ़ेंगे तो, ठीक है। चलो, इस लेक्चर के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye, जय हिंद।